ज़िंदगी क्या है मत पूछो, ज़िंदगी क्या है मत पूछो, अगर संवर गई तो तकदीर, बिगड़ गई तो तमाशा बना देगी। आप सभी को आने वाली परीक्षाओं की बहुत सारी शुभकामनाएं। माँ सरस्वती आपकी सर्व मनोकामना और परीक्षा अच्छी सफल करे और हर इच्छा पूरी करे। आने वाले समय के अंदर आपकी मेहनत के अनुसार आपको फल प्राप्त हो, ऐसा आशीर्वाद। अब मैं बताने जा रहा हूँ, अगर आपको भी जीवन के अंदर हर कोई भी समस्या हो, अगर कठिन लगती हो, तो आपको एक चीज़ मैं बता दूं, जहाँ समस्या है समाधान भी उसके आसपास ही होगा। परीक्षा में जब भी आप बैठो, सबसे पहले तो यह सोचो कि मुझे सब कुछ आता है। परीक्षा का पेपर खोलने से वो पेपर भी हमसे घबरा जाए कि इसके अंदर जो आंसर है वो हमसे पहले ही पता है। पेपर को ऐसा देखो कि वह हमें एक ऐसा रस की प्राप्ति करवा रहा हो जो जीवन के अंदर उस रस पहले से ही उतरा हुआ हो। आप सब कुछ जानते हैं। अगर आपको परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए भले एग्जाम्पल के लिए डेढ़ सौ नंबर का पेपर हो और 120 मार्क्स लाने हो, तो आपको पूरे 140 मार्क्स के लिए कंपटीशन फाइट करना होगा। लेकिन 140 प्रश्न के अंदर से भी आपको 140 आते हैं, ये धारण करने के बावजूद ही आपके 120 नंबर आएंगे। अगर परीक्षा में कुछ भी नहीं हो पा रहा हो या तैयारी भी अभी तक आपकी नहीं हो पा रही हो, तो सबसे पहले तो अपने माता-पिता के सामने एक बार ज़रूर देखिए, वह दिन भर आपके लिए कितनी मेहनत करते हैं। रात कर उठकर अपनी नींद खराब करके माँ चाय बनाती है कि मेरा बच्चा पढ़े। परीक्षा में बैठो, जब प्रश्न याद नहीं आए तब उसी समय अपनी माँ को याद कर लेना, तुरंत ही जो प्रश्न है उसका उत्तर आ जाएगा। अभी जो तैयारी कर रहे हो उन लोगों के सामने देखकर करो, मैं गारंटी देता हूँ हर प्रश्न का उत्तर आपको आएगा। डेढ़ सौ की तैयारी डेढ़ सौ से ही करो, 120, 110 कुछ नहीं, 100 में से 100 लाना है, डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ लाना है, यही तैयारी होगी आपकी। आप कमज़ोर नहीं हैं, आपको सब कुछ आता है। परीक्षा आने वाली है, या यह सोचो कि कल ही परीक्षा है, परीक्षाओं का समय निकलते समय नहीं लगेगा और आपकी ज़िंदगी आगे तरक्कियों से भर जाए, ऐसी शुभेच्छाएं मेरी। गवर्नमेंट नौकरी के पद पर जो ये वीडियो देख रहा है उसकी सर्व मनोकामना पूरी हो और बहुत जल्दी आपकी सरकारी नौकरी लगे। इस वीडियो को पाँच जनों को भी शेयर करना, आपकी सर्व मनोकामना पूरी होगी। जय श्री महाकाल।